अफेयर प्रोग्राम में आप सभी का स्वागत है। जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्वेश्चंस की सीरीज चल रही है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन सीरीज चल रही है आपकी, इसमें आप सभी का स्वागत है। आज के क्वेश्चंस हम लोग शुरू करते हैं। देखिएगा फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, हाल ही में विवाद से विश्वास तक बिल जो है पारित किया गया है। विवाद से विश्वास बिल, बिल का नाम देख रहे हैं आप लोग, विवाद से विश्वास, तो इसीलिए इंपॉर्टेंट है ये बिल पारित किया गया है। इस बिल का उद्देश्य क्या है, क्या उद्देश्य है इस बिल का? कर अनुपालन को आसान बनाना, करदाता को कर में छूट देना, नागरिकों में सरकार के प्रति विश्वास बढ़ाना या सरकार को अधिक सुदृढ़ बनाना। बताइएगा ये बिल जो है लोकसभा में पारित हो गया था, उसके बाद मेन इसका मुद्दा क्या है, किस लिए है ये बिल, ये आपको बताना है। बताइएगा विवाद से विश्वास। तो देखिएगा करदाता को कर में छूट तो देने वाला मामला हमारे यहाँ बड़ा मुश्किल से होता है। हमारे यहाँ तभी हम लोग देखते हैं कि अच्छा ये पैसे खा रहा है, इससे अच्छा थोड़ा निकल जाए वही अच्छा है। तो इस चक्कर में हमने क्या किया है, विवाद से विश्वास तक इस बिल के तहत क्या काम किया है कि हम जो विवादित कर है, विवादित टैक्स जो है, जिसमें कंट्रोवर्शियल टैक्स जो अमाउंट है, लोगों ने टैक्स नहीं भरा है, तो विवादित कर जो है उसकी अमाउंट जो भी है बोला उसको दे दो, ब्याज और जुर्माना मत दो, ये कहकर जो है एक टाइम लिमिट दी है। और इसके लिए जो है एक तरह से लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोट किया जाए कि इस टाइम तक जो अगर आप ये करते हो, अपना बिल जो है भुगतान कर देते हो, तो हम लोग आपको आपके भुगतान में जो जुर्माना है और आपका ब्याज जो है उसका कोई पैसा नहीं लेंगे, आप सिर्फ जो कर आपका बनता है, टैक्स जो बनता है कि इतना चुका दीजिएगा। ये बात की गई है विवाद से विश्वास बिल के अंदर। तो मेरे ख्याल से ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके लिए, ध्यान रखना है, ये बहुत ही ईजी सी बात है। तो ये है कर अनुपालन को आसान बनाना, ठीक है, कर अनुपालना करते हैं लोग, उसको आसान बनाना है, ये इसका मेन कार्य है। ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ध्यान रखना, विवाद से विश्वास बिल। क्लियर? तो ये इसके लिए है, समझ पा रहे हैं ना आप बात को। टैक्स जो है जो लोगों ने नहीं भरा है, विवादित कर जो है, विवादित टैक्स जो है उस अमाउंट को लोगों ने नहीं भरा है, तो उनको बोला कि आप लोग जो है टैक्स अमाउंट को भर दीजिएगा, लेकिन जो उस पर इंटरेस्ट है यानी ब्याज है और इसके अलावा जुर्माना लग रहा है किसी भी प्रकार का, वो आपसे नहीं लिया जाएगा, आप फटाफट से लेके आइए। पहले इस प्रकार की स्कीम चल, चालू की थी, थोड़ी बहुत जो है वो कामयाब हो गई थी, इसलिए फिर से इस तरह का किया है, ठीक है, तो ध्यान रखना है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है डीआरडीओ ने या डीआरडीओ की अनुसंधान प्रयोगशाला मध्य प्रदेश के निम्नलिखित में से किस जिले के, के, के लॉस जोर जो है क्षेत्र में खोली जाएगी? कौन से जिले के अंदर जो है खोली जाएगी ये, ये पूछा है डीआरडीओ की प्रयोगशाला। तो बताइएगा डीआरडीओ की प्रयोगशाला कौन से जिले में खोली जा रही है, बताइए। आपके सामने चार ऑप्शन है, एक है बैतूल, भिंड, मुरैना और सतना। कौन से में खोली जा रही है डीआरडीओ का रिसर्च लैब?
तो डीआरडीओ का रिसर्च लैब जो है मध्य प्रदेश के मोरेना में खोला जा रहा है, ठीक है, मध्य प्रदेश के मोरेना में। तो ध्यान रखना है मध्य प्रदेश के मोरेना के अंदर खोला जा रहा है ये। और इसमें क्या है, 350 हेक्टेयर जो है, 350 हेक्टेयर लैंड जो है इसमें यूज की जाएगी और उस पर जो है रिसर्च लैब खोली जा रही है, अनुसंधान प्रयोगशाला खोली जा रही है डीआरडीओ के द्वारा। और डीआरडीओ डिफेंस रिसर्च करने के लिए तो है ही, डीआरडीओ का मेन मकसद क्या है, डिफेंस सेक्टर में रिसर्च करना ही तो मेन मकसद है और फिर डेवलपमेंट करना। तो ये डीआरडीओ है। तो इस डीआरडीओ जो है आपको पता होगा डीआरडीओ की स्थापना कब हो गई थी, 1956 में। और इसके अलावा डीआरडीओ के प्रेजेंट टाइम पर जो है आ, कौन है डीआरडीओ चीफ कौन है अभी, तो जी सतीश रेड्डी जो है वो डीआरडीओ के मुखिया है, जी सतीश रेड्डी, ये ध्यान रखना है। और ये मध्य प्रदेश के अंदर जो है मोरेना में खोला जा रहा है। इसके अलावा मध्य प्रदेश की कैपिटल आपको पता ही है भोपाल है। मध्य प्रदेश के चीफ मिनिस्टर कौन है, शिवराज सिंह चौहान। और मध्य प्रदेश की राज्यपाल कौन है, आनंदीबेन पटेल, जो कि उत्तर प्रदेश की भी राज्यपाल है। तो ये बात आपको ध्यान रखना है, क्लियर। अब जो है मध्य प्रदेश के अंदर एक रीवा, रीवा के अंदर अभी पीछे हम लोगों ने देखा था कि रीवा में जो है सबसे बड़ा सोलर पावर प्लांट लगा है। रीवा में क्या लगा है मध्य प्रदेश में, सबसे बड़ा सोलर पावर प्लांट लगाया गया है रीवा के अंदर, मध्य प्रदेश के अंदर, तो वो रीवा था। और मोरेना में क्या है, डीआरडीओ के अनुसंधान प्रयोगशाला या डीआरडीओ की रिसर्च लैब लगाई जा रही है। क्लियर है ये चीज? तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो गया, सी मोरेना, राइट। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन आपका, निम्नलिखित में से किसे 2019 पेन पेन गौरी लंकेश पुरस्कार से लोकतांत्रिक आदर्शवाद के लिए सम्मानित किया गया है? कौन व्यक्ति है जिसको गौरी लंकेश पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? देखिए गौरी लंकेश जो है ये आ, लंकेश पत्रिका करके जो है वो लंकेश पत्रिका करके उनकी पत्रिका आती थी। गौरी लंकेश का बेंगलोर से पत्रिका छपती थी और उनका मर्डर हो गया था, उनकी हत्या कर दी गई थी 2017 में। ये एक अपने आप में जो है अच्छे पत्रकार थे, अच्छे पत्रकार थी गौरी लंकेश, जो कि काफ़ी कुछ खुलकर लिखती थी चीज़ों को बिना किसी फियर एंड फेयर के। तो इसीलिए जो है बहुत सारी बार इनको धमकियाँ मिली थी। तो 2017 में फाइनली इनकी हत्या कर दी गई और किसने की कैसे किया वो मामला नहीं सामने आ पाया। तो गौरी लंकेश जो है इनकी सम्मान में, इनके सम्मान में जो है जो पेन इंडिया, पेन दक्षिण एशिया, सॉरी पेन दक्षिण एशिया और पेन दिल्ली और पेन दिल्ली, इन लोगों ने ये पुरस्कार जो है शुरू किया था देना। पेन दिल्ली और पेन दक्षिण एशिया ने ये गौरी लंकेश्वर पुरस्कार जो है, गौरी लंकेश पुरस्कार देना शुरू किया था। अगर पेन की बात करें तो पेन इंटरनेशनल जो है लेखकों की एक वैश्विक तौर पर एक जो है एक वैश्विक संघ है लेखकों का, जो कि 1921 में बन गया था। पेन इंटरनेशनल जो है, यहाँ पर जो नाम दिख रहा है आप लोगों को, पेन इंटरनेशनल, पेन इंटरनेशनल जो है ये क्या है, ये विश्व भर से जो लेखक है उनका एक वैश्विक संघ है। इसकी स्थापना 1921 में हो गई थी, समझ पा रहे हैं? और जो आपका गौरी लंकेश पुरस्कार देना शुरू किया हुआ है, ये किसको, किसके द्वारा दिया जा रहा है, ये ये दिया जा रहा है पेन दक्षिण एशिया और पेन दिल्ली के द्वारा मिलकर दिया जा रहा है। किस लिए? गौरी लंकेश के सम्मान में दिया जा रहा है। गौरी लंकेश कौन थी, मैंने बताया, पत्रकार थी, लेखक थी, जो कि लंकेश पत्रिका चलाती थी। आ, इसके अलावा जो है इनकी हत्या हो गई थी 2017 में, तो ये आपको ध्यान रखना है। अभी ये बात मुद्दे की क्या है कि 2019 पेन गौरी लंकेश पुरस्कार से लोकतांत्रिक आदर्शवाद के लिए किसे सम्मानित किया गया है, तो ये किया गया यूसुफ जमील को। यूसुफ यूसुफ जमील जो है इसको इनको किया गया है। यूसुफ जमील जो है वो जम्मू कश्मीर के वरिष्ठ पत्रकार हैं। इन्होंने उर्दू और आपके हिंदी के मीडिया और रेडियो पर काम किया हुआ है लंबे समय तक, काफ़ी अच्छा लिखते हैं, एकदम बिंदास, बिना किसी फियर एंड फेयर के। तो जमील जो यूसुफ जमील जो है इनको मिला है पेन गौरी लंकेश पुरस्कार, लोकतांत्रिक आदर्शवाद के लिए सम्मानित किया गया। क्लियर है ये चीज़ आपको? तो ये आपका डी करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये ध्यान रखना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन आपका, भारतीय नौसेना में दिसंबर 2020 में शामिल होने वाली पनडुब्बी का नाम क्या है? जो भारतीय नौसेना में दिसंबर 2020 में शामिल हो रही है उस पनडुब्बी का नाम क्या है? दिसंबर 2020 में शामिल होने वाली पनडुब्बी का नाम पूछा है। तो देखिएगा, एक भारत का, भारतीय नेवी के अंदर प्रोजेक्ट जो है प्रोजेक्ट 75 आई, प्रोजेक्ट 75 आई नाम से या प्रोजेक्ट 75 नाम से एक आ, चल रहा है प्रोजेक्ट, जिसके तहत क्या है, स्कॉर्पियन क्लास की छह पनडुब्बियों को, स्कॉर्पियन स्कॉर्पियन क्लास की छह पनडुब्बियों को भारतीय नौसेना में शामिल किया जाएगा। स्कॉर्पियन क्लास की छह पनडुब्बियों को, सिक्स सब, सब जो सबमराइंस है उनको भारतीय नौसेना में शामिल किया जाएगा। ये टारगेट है और पिछले वर्ष जो है हम लोगों ने शामिल कर भी लिया है अभी तक दो को तो, और ये तीसरी शुरू हुई है अभी हम लोगों ने। स्कॉर्पियन स्कॉर्पियन क्लास की जो छह पनडुब्बियां हैं इसमें से आईएनएस कलवारी या आईएनएस कलवड़ी, आईएनएस कलवारी इसको हम लोगों ने पहले ही कर लिया है। इसके अलावा आईएनएस खंडेरी जो है, आईएनएस कलवारी और आईएनएस खंडेरी जो है ये ऑलरेडी भारतीय नौसेना जो है इनकी सेवाएं ले रही है, ये शामिल हो चुकी है। अभी तीसरी जो शुरू हो रही है उसके बारे में पूछ रहा है, ये तीसरी जो शुरू हो रही है वो हो रही है अभी आईएनएस करंज। आईएनएस करंज जो है ये कौन से नंबर पे है? तीसरी जो पनडुब्बी अभी ये हाल ही में शामिल करेंगे वो तीसरी जो है ये है, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है आपको, छः छः जो है स्कॉर्पियन सबमराइंस को शामिल करना है प्रोजेक्ट 75 के तहत भारतीय नौसेना में। आईएनएस कलवाड़ी और आईएनएस खंडेरी जो है ये ऑलरेडी हो चुकी है, अभी आईएनएस करंज की गई है 2020 में। तो ये क्वेश्चन अपने आप में इंपॉर्टेंट हो जाएगा आने वाली परीक्षाओं के लिए, समझ पा रहे हैं? आने वाली परीक्षाओं के लिए ये अभी हाल ही में की है। तो आपसे पूछेगा किस प्रोजेक्ट के तहत I N आपका है ये प्रोजेक्ट 75 आई। इसके अलावा स्कॉर्पियन क्लास है, तो I N S जो है ये स्कॉर्पियन क्लास की जो है सबमराइंस है और इसमें I N S Kalvari और I N S Khanderi already हो चुकी है, तो कंफ्यूज नहीं होना है। अभी जो की है वो I N S Karanj की है, ये आपको ध्यान रखना है, I N S Karanj, ठीक है, ये अभी की है तो ध्यान रख लेंगे, तो ये आपको ध्यान रखना है। भारतीय नौसेना प्रमुख कौन है ये आपको कमेंट में लिख के बताना है। अभी भारतीय नौसेना प्रमुख जो है कौन है, एडमायरल कौन है, वो बताना है आपको। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, हाल ही में किसे सर्वश्रेष्ठ अंतर्राष्ट्रीय फीचर फिल्म का अकादमी पुरस्कार 2020 प्रदान किया गया है? जो है प्रदान किया गया ये पूछ रहा है, तो किसको दिया गया है बताइएगा। अंतर्राष्ट्रीय फीचर फिल्म का अकादमी पुरस्कार, अकादमी पुरस्कार मीन्स ऑस्कर्स, ऑस्कर अवार्ड्स की बात कर रहा है ये, ऑस्कर अवार्ड्स 2020 जो कि लॉस एंजल्स कैलिफोर्निया यूएसए में दिया गया, ठीक है। तो बानवा जो है, बानवा अकादमी पुरस्कार जो है ट्वेंटी फोर नाइन्टी सेकेंड राउंड था ये, जो कि लॉस एंजल्स के अंदर अमेरिका के अंदर जो है अभी हाल ही में जो है ख़त्म हुआ है। तो इसके लिए पूछ रहा है कि 2020 में जो हुआ है इसमें किसको सर्वश्रेष्ठ या अंतर्राष्ट्रीय सर्वश्रेष्ठ अंतर्राष्ट्रीय फीचर फिल्म का पुरस्कार दिया गया है, ये बात बताना है। तो आपको पता होगा बहुत अच्छे से इसके बारे में, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, फिर भी ध्यान रखना है। पैरासाइट, पैरासाइट जो है इसको मिला है, पैरासाइट साउथ कोरिया की फिल्म है, ठीक है, पैरासाइट को मिला है। इसके अलावा इसके अंदर कुछ एक चीज़ें और भी ध्यान रखना है, इसके अंदर और क्या ध्यान रखना है आप लोगों को, देखिएगा। बानवा जो अकादमी पुरस्कार है ऑस्कर अवार्ड्स 2020, इसके अंदर जो है अमेरिका के लॉस एंजल्स के अंदर हुआ है, ये मैंने आप लोगों को बताया, अमेरिका के लॉस एंजल्स के अंदर हुआ है ये। ये इसके प्रमुख पुरस्कार कौन कौन से थे इसमें, सर्वश्रेष्ठ अंतर्राष्ट्रीय फीचर फिल्म किसको मिला, Parasite South Korea, Parasite South Korea को जो है ये इंपॉर्टेंट रहेगा, इसके बारे में क्वेश्चन पूछा जाएगा, ध्यान रखना है। सर्वश्रेष्ठ निदेशक का पुरस्कार किसको मिला है, बॉन्ग जून हो, पैरासाइट के लिए मिला इनको, बॉन्ग जून हो को पैरासाइट के लिए सर्वश्रेष्ठ निर्देशक निदेशक का बना मिला है। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता जोकिन फिनिक्स, जोकर के लिए, जोकर मूवी के लिए किसको मिला है, जोकिन फिनिक्स को सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का मिला है। इसके अलावा सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री ये जो है रेनी जेलवेगर, जूडी के लिए, जूडी के लिए किसको, रेनी जेलवेगर को सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के लिए। इसके अलावा सर्वश्रेष्ठ एनिमेटेड फीचर फिल्म की बात करें, देखिएगा सर्वश्रेष्ठ जो आपकी अंतर्राष्ट्रीय फीचर फिल्म है वो पैरासाइट, लेकिन एनिमेटेड फीचर फिल्म जो है वो टॉय स्टोरी 4 है, ठीक है, टॉय स्टोरी 4 जो है वो एनिमेटेड फीचर फिल्म है। इसके अलावा अगर बात करें तो सहायक भूमिका में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता, सहायक भूमिका में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता Brad Pitt, Brad Pitt once upon a time in Hollywood के लिए जो ब्रैड पिट। इसके अलावा सहायक भूमिका में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री लोरा डर्न जो है, लोरा डर्न मेरी स्टोरी के लिए, लोरा डर्न मेरी स्टोरी के लिए, ठीक है। इसको एक बार फिर से देख लीजिएगा, आपके सामने है। सर्वश्रेष्ठ अंतर्राष्ट्रीय फीचर फिल्म पैरासाइट दक्षिण कोरिया, सर्वश्रेष्ठ निदेशक बॉन्ग जून हो पैरासाइट, सर्वश्रेष्ठ अभिनेता जोकिन फिनिक्स जोकर, सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री रेनी जेलवेगर जूडी, सर्वश्रेष्ठ animated feature film Toy Story 4, सहायक भूमिका में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता Brad Pitt, Once Upon a Time in Hollywood के लिए ब्रैड पिट, सहायक भूमिका में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री लॉरा डर्न, मैरी स्टोरी। क्लियर है? तो ये आपको थोड़ा सा ध्यान रख लेना है, कोशिश करना, बट इंपॉर्टेंट कौन है वो आपको ध्यान रखना है। इंपॉर्टेंट ये है, ये पहला, दूसरा, इसके अलावा तीसरा, चौथा मैक्सिमम, इतना तक ज़्यादा पूछने की संभावनाएं हैं, तो ये थोड़ा सा ध्यान रखने की जरूरत है। क्लियर है? तो इसी के साथ जो है नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, निम्नलिखित में से कौन सा देश राष्ट्रमंडल में फिर से शामिल हुआ है? कौन सा देश है जो राष्ट्रमंडल में फिर से शामिल हुआ है? फिर से का क्या मतलब है? इसका मतलब पहले भी था क्या? तो देखिएगा, राष्ट्रमंडल में फिर से शामिल हुआ है, पहले था लेकिन बीच में छोड़ दिया था। बीच में छोड़ क्यों दिया था? क्योंकि राष्ट्रमंडल जो है उन्होंने दबाव बनाना शुरू कर दिया कि तुम्हारे मानव अधिकार वगैरह जो है उन पर अच्छे से काम नहीं कर रहे हो, तो इसलिए जो है मालदीव ने छोड़ दिया था। मालदीव जो है दो हज़ार सोलह में, 2016 में मालदीव ने राष्ट्रमंडल की सदस्यता छोड़ दी थी, राष्ट्रमंडल से दूर हो गया था। राष्ट्रमंडल आपको पता होगा कॉमनवेल्थ, कॉमनवेल्थ कंट्रीज, कॉमनवेल्थ कंट्रीज जो है इनको बोलते हैं राष्ट्रमंडल। तो कॉमनवेल्थ कंट्रीज जो है राष्ट्रमंडल कौन है इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। राष्ट्रमंडल के अंदर कौन कौन शामिल है, तो देखिएगा इसकी अगर बात करें तो इसकी स्थापना जो है कब हुई है, अट्ठाईस अप्रैल, 28 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को इसकी स्थापना हुई है। और भारत जो है उसी समय से इसके अंदर शामिल है। भारत हो गया, ऑस्ट्रेलिया हो गया, न्यूजीलैंड हो गया, ब्रिटेन हो गया, ये कुछ कंट्री शुरू में शुरुआती के अंदर जो है उससे ही है। किसी पर दबाव नहीं है, होना चाहे हो सकते हैं, लेकिन ये जो राष्ट्रमंडल जो ग्रुप है, कॉमनवेल्थ कंट्रीज है, ये कौन है? ये एक्चुअल में वो देश है जो ब्रिटिश साम्राज्य के अधीन रहे हैं किसी ना किसी समय, उन देशों का एक समूह है ये जो ब्रिटिश राज्य, ब्रिटिश जो है उसके अधीन रहे हैं किसी ना किसी समय, ब्रिटिश की कॉलोनी रहे हैं किसी ना किसी टाइम पे, तो वो सब जो है इसके सदस्य हैं, ये आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा अगर बात करूं मैं 28 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को की स्थापना हुई थी। इसके अलावा देखिएगा इसका जो हेडक्वार्टर है वो कहां पर है? इसका हेडक्वार्टर है लंदन के अंदर। हेडक्वार्टर कहां पर है? लंदन के अंदर, लंदन, ठीक है। भारत जो है उन्नीस सौ उनचास से इसका सदस्य है और ये जो है हेडक्वार्टर जो है इसका लंदन के अंदर है। इसके जो है कितने कंट्री टोटल मेंबर है, तो 54 जो है, चौवन देश इसके टोटल जो है चौवन देश जो है इसमें शामिल है। चौवन देश 54 कंट्रीज इसमें शामिल है सारे, ये आपको पता होना चाहिए। इसके अलावा जो है महासचिव इसके कौन है? महासचिव की अगर बात करें, सेक्रेटरी कौन है इसके, तो सेक्रेटरी है इसके पैट्रिका स्कॉटलैंड, पैट्रिका स्कॉटलैंड। सेक्रेटरी कौन है? पैट्रिका स्कॉटलैंड।
स्कॉटलैंड। पैट्रिका स्कॉटलैंड जो है वो इसके सेक्रेटरी है। इसके अलावा एक चीज इसके अंदर ध्यान रखना है, मैंने बताया ना अभी कि आ, ये एक जो ब्रिटिश साम्राज्य के अधीन थे उनका सबका संग्रह है, बट ऐसा नहीं है। रवांडा हो गया और मोजाम्बिक हो गया। रवांडा और मोजाम्बिक जो है ये अफ्रीका के दो देश हैं, ये दोनों ब्रिटिश साम्राज्य के अधीन कभी नहीं रहे, फिर भी ये सदस्य है। रवांडा और मोजाम्बिक जो है इन चौवन देशों की सूची में है, लेकिन ये कभी भी ब्रिटिश साम्राज्य के अधीन नहीं रहे। बट यूएसए जो है वो ब्रिटिश साम्राज्य के अधीन तो रहा था, लेकिन इसका पार्ट नहीं है, इसका सदस्य नहीं है, राष्ट्रमंडल का वो सदस्य नहीं है। ये आपको बात ध्यान रखनी है, ये बात आपको क्लियर होनी चाहिए, राइट। तो समझ पा रहे हैं आप इस चीज को। तो भारत इसका सदस्य 28 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को बन गया था, ये आपको ध्यान रखना है। भारत जो है 28 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास से राष्ट्रमंडल का सदस्य है, क्लियर। तो कौन सा देश फिर से शामिल हुआ है बता दीजिएगा। पीछे जो है संख्या 53 हो गई थी ना, अभी वापस कितनी हो गई है, 54 हो गई है। मालदीव जो है वो इसके साथ वापस जुड़ गया है, तो ये ध्यान रखना है, मालदीव सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो सी फॉर आपका कलकत्ता करेक्ट आंसर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन आपका, निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद देवनागरी लिपि में लिखी गई हिंदी को आधिकारिक भाषा के रूप में घोषित करता है? बताइएगा कौन सा है ऐसा जो, कौन सा अनुच्छेद है जो देवनागरी लिपि में जो लिखी गई हिंदी भाषा है हमारी उसको आधिकारिक भाषा के रूप में जो है घोषित करता है? कौन से आर्टिकल के अकॉर्डिंग? आपके सामने है चार आर्टिकल, बयालीस, तिरालीस, चौवालीस, पैंतालीस, कौन सा है? ये क्वेश्चन क्यों इंपॉर्टेंट है? चौदह सितंबर हिंदी दिवस, चौदह सितंबर को हिंदी दिवस मनाया गया हाल ही में। और हिंदी दिवस जो है चौदह सितंबर को क्यों मनाया जाता है? चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को जो है, चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को जो कैबिनेट आपकी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली थी, जो संविधान सभा थी, उसने जो है हिंदी भाषा को राजभाषा के रूप में स्वीकार किया था। इसीलिए जो है राजभाषा का क्या मतलब है कि जो सरकारी कामकाज में जो भाषा यूज होगी उस भाषा को हम लोग राजभाषा का नाम देते हैं। जो सरकारी कामकाज में यूज होगी वो राजभाषा है। तो इसको उन्नीस सौ उनचास के अंदर जो है चौदह चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को ये जो है शामिल कर लिया गया। अगर विश्व में बात करें तो हिंदी चौथी सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली भाषा है। सबसे पहली मदारिन, उसके बाद स्पेनिश है, तो उसके बाद इंग्लिश है, और उसके बाद चौथी सबसे ज़्यादा बोलने वाली बोलने जाने वाली भाषा जो है वो आपकी सबसे ज़्यादा बोलने, चौथी सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली भाषा कौन सी है? तो वो आपकी हिंदी है। यह बात आपको ध्यान रखनी है। इसके अलावा अगर बात करें तो अटल बिहारी वाजपेयी जो है, अटल बिहारी वाजपेयी एकमात्र विदेश मंत्री या पहले विदेश मंत्री है, पहले विदेश मंत्री है जिन्होंने यूनाइटेड नेशन के अंदर संयुक्त राज्य, संयुक्त राष्ट्र महासभा में महासभा को हिंदी भाषा में संबोधित किया था। एकमात्र या सॉरी पहले जो है विदेश मंत्री है जिन्होंने संयुक्त राष्ट्र महासभा में हिंदी भाषा में संबोधन किया था उनको या भाषण दिया था, तो वो है अटल बिहारी वाजपेयी। ये आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा संविधान के अंदर अगर बात करें तो संविधान के आर्टिकल जो तिरालीस है, आर्टिकल जो 43 है संविधान का, उसमें जो है इस बात का उल्लेख है, ये आपको ध्यान रखना। अनुच्छेद 343 जो है उसमें जो है हिंदी को आधिकारिक भाषा के रूप में घोषित करता है ये। इसके अलावा आर्टिकल 348 जो है वो एक चीज़ और ध्यान रखना है। देखिएगा, एक सुप्रीम कोर्ट की जो भाषा है, सुप्रीम कोर्ट का जो कामकाज होगा उसकी भाषा इंग्लिश है, आपको ये ध्यान होना चाहिए। लेकिन इंग्लिश जो है हमारी आठवीं अनुसूची के अंदर नहीं है। आठवीं अनुसूची के अंदर जो शेड्यूल जो आपकी लिस्ट है या आठवीं जो अनुसूची है, एट शेड्यूल जो है, इसमें हम लोगों ने कुछ एक जो भाषाओं को शेड्यूल किया हुआ है, तो शेड्यूल लैंग्वेज जो है उसमें 22 भाषाएं हैं, ठीक है, 22 भाषाएं, ये आपको ध्यान रखना है। क्लियर है? तो इसी के साथ जो है आर्टिकल 343 इसका आंसर हो जाएगा करेक्ट, ये आपको याद रखना है। इसके अलावा विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है ये मेरे को आप लोग कमेंट में बताइएगा, क्योंकि ये पीछे क्वेश्चन हम लोग कर चुके हैं। तो विश्व हिंदी दिवस जो है वो कब मनाया जाता है ये आप लोगों को आंसर करना है। क्लियर है? तो इसका करेक्ट आंसर 343। इसी के साथ बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन क्या है आपके सामने? सबरीमाला मंदिर किस टाइगर रिजर्व के अंदर स्थित है? बताइएगा, सबरीमाला टेम्पल कहां पर है? अगर इतना पता है तो टाइगर रिजर्व बता दोगे, टाइगर रिजर्व पता है तो सबरीमाला मंदिर बता दोगे, एक बात भी पता है तो दूसरी इंटरलिंक हो जाएगी अपने आप, कुछ नहीं करना है। सबरीमाला मंदिर का बहुत ज़्यादा जो है टंटा रहा था, बहुत ज़्यादा मतलब न्यूज़ में रहा था एक तरह से, काफ़ी लंबे टाइम तक। इश्यू क्या था? सबरीमाला टेम्पल जो है ये केरला के अंदर है। कहाँ पर है ये? केरल स्टेट के अंदर है सबरीमाला टेम्पल, सबरीमाला टेम्पल। और यहाँ पर जो है भगवान अयप्पा जो है, भगवान अयप्पा जो है उसके उसका मंदिर है ये। और भगवान अयप्पा का मंदिर है, उस अभी जो है पीछे इसके अंदर एक कंट्रोवर्सी चल रही थी, उनके जो आभूषण है, जो उनकी ज्वेलरी है, उन पर जो है एक रिपोर्ट तैयार करने के लिए जो केरला हाईकोर्ट के रिटायर्ड जस्टिस है, न्यायाधीश है सी एन रामचंद्रन नायर, उनको एक रिपोर्ट तैयार करने के लिए बोला है। इन आभूषणों का रिपोर्ट और मूल्यांकन दोनों चीज़ों के लिए उनको बोला गया है, क्योंकि वहां पर एक पंडालम राज परिवार के जो है कई संप्रदाय इस बात पर जो है एक अपना दावा कर रहे हैं कि ये आभूषण हमारे हैं। तो ये चीज़ जो है कहीं ना कहीं सामने आ रही है। तो इसलिए जो है अभी भगवान अयप्पा के जो आभूषण है उसकी रिपोर्ट तैयार करने के लिए सी एन रामचंद्रन नायर जो है वो आपका उसकी अध्यक्षता के अंदर एक कमेटी तैयार की गई है जो कि रिपोर्ट और मूल्यांकन करेगी, ठीक है। इसके अलावा जो है आपको क्या ध्यान रखना, हिंदू हिंदू जो है ये आपके देवता है एक तरह से भगवान अयप्पा जो है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा अगर बात करें तो इसमें सबरीमाला में इश्यू क्या था? सबरीमाला में इश्यू ये था कि 10 से 50 वर्ष 10 से 50 वर्ष के बीच की महिलाएं जो है उनको मंदिर में प्रवेश की अनुमति नहीं थी, ठीक है। मंदिर में प्रवेश की अनुमति नहीं थी 10 से 50 वर्ष की आयु के बीच की महिलाओं को, ड्यू टू बायोलॉजिकल रीजंस। और वो बायोलॉजिकल रीजंस कोर्ट ने बोला, सुप्रीम कोर्ट में केस गया 2017 में, 18 में, और सुप्रीम कोर्ट ने फाइनली बोला कि ये जो है मामला बिल्कुल गलत है, ये महिलाओं के मौलिक अधिकार के खिलाफ है। आप इस तरह से बायोलॉजिकल रीजंस की वजह से, मेंस्ट्रुएशन साइकिल की वजह से जो है बायोलॉजिकल रीजन के कारण किसी भी महिला के साथ इस प्रकार से भेदभाव नहीं कर सकते, ये बहुत ज़्यादा गलत है, ये फंडामेंटल राइट्स का इवन उल्लंघन है, ठीक है ना, ये मौलिक अधिकारों का उल्लंघन है और ऐसा नहीं करना चाहिए। तो ये बात जो है सुप्रीम कोर्ट ने फाइनली बोली, लेकिन फिर भी जो है सुप्रीम कोर्ट के कहने के बावजूद भी एंट्री नहीं कर पाई महिलाएं वहाँ पर, तो ये काफ़ी कुछ देखने को मिला वहाँ पर, ठीक है। तो 10 से 50 वर्ष की आयु की महिलाओं के लिए तो सबरीमाला वेरी वेरी न्यूज़ रहा था काफ़ी लंबे टाइम तक, और अभी शायद इस बार फिर से न्यूज़ में हो जाए इसके कारण, तो थोड़ा सा आपको ध्यान रखना सबरीमाला के बारे में। सबरीमाला किधर है? तो ये आपका केरल के अंदर है। आप पूछ रहे हैं टाइगर रिजर्व के अंदर, तो पेरियार टाइगर रिजर्व केरल के अंदर आपको पता ही है, टाइगर जो रिजर्व कौन सा है केरल के अंदर, तो पेरियार है, पेरियार टाइगर रिजर्व ये कहाँ पर है? केरल में है। बांधवगढ़ किधर है, बांदीपुर किधर है और कान्हा किधर है? कान्हा टाइगर रिजर्व कहाँ है? मध्य प्रदेश। बांधवगढ़ किधर है? मध्य प्रदेश। बांदीपुर टाइगर रिजर्व कहाँ है? कर्नाटका, कर्नाटक में बांदीपुर, ठीक है। और पेरियार किधर है? केरल के अंदर है। केरल की अगर बात करें तो केरल के मुख्यमंत्री कौन है? पिनरई विजयन, पिनरई विजयन केरल के मुख्यमंत्री हैं। इसके अलावा केरल के जो राज्यपाल है वो कौन है अभी वर्तमान में? आरिफ मोहम्मद केरल के राज्यपाल है। इसके अलावा केरल की जो सुप्रीम कोर्ट है वो कहाँ पर स्टेब्लिश्ड है? और जो केरल की सुप्रीम कोर्ट है वही लक्षद्वीप की भी सुप्रीम कोर्ट है, सॉरी जो केरल की हाई कोर्ट है, जो केरल का उच्च न्यायालय है वो लक्षद्वीप के लिए भी उच्च न्यायालय है, ये भी आपको पता होना चाहिए। तो एर्नाकुलम के अंदर केरल की हाई कोर्ट स्टेब्लिश्ड है, ये आपको ध्यान होना चाहिए। इसके अलावा केरल के तट को मालाबार कहा जाता है, केरल के तट को जो है मालाबार कहा जाता है, मालाबार तट। और वहां पर कौन सी वर्षा होती है? आमर वर्षा, मैंगो सावर होता है मानसून से पहले, प्री मानसून मैंगो सावर होता है केरल में। इसके अलावा 1 जून को जो है मालाबार तट पर मानसून टकराती है हर बार। इसके अलावा केरल के तट पर लेगून्स पाए जाते हैं, लेगून्स यानी खारे पानी की जो झील टाइप जो है वो लेगून्स है, तो वो वहाँ पर पाए जाते हैं केरल तट पर। और क्या है केरल के अंदर? केरल तट पर अगर बात करें हम लोग तो जो आपका मोनोजाइट मिट्टी जिसमें थोरियम सर्वाधिक पाया जाता है, मोनोजाइट जो है जिसमें थोरियम पाया जाता है वो सर्वाधिक केरल तट पर या मालाबार तट पर पाई जाती है, मोनोजाइट सैंड। तो ये तमाम चीज़ें जो है आपको पता होनी चाहिए एटलीस्ट, ठीक है। इसके अलावा केरल के अंदर रिवर्स जो है पंबा हो गई, पेरियार रिवर हो गई, पंबा रिवर हो गई, ये पेरियार भारत पूजा हो गई, ये केरल, केरल की जो है फेमस नदियां हैं, राइट। तो इसमें क्या होगा, ये आपका करेक्ट आंसर हो गया पेरियार टाइगर रिजर्व। क्लियर है? चले नेक्स्ट क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आपका, भारत में सर्वाधिक घड़ियालों वाला राज्य कौन सा बना? घड़ियाल, घड़ियाल क्या होते हैं? क्रोकोडाइल होते हैं, फिश ईटिंग, मछली खाने वाले क्रोकोडाइल होते हैं। घड़ियाल, घड़ियाल जो है मछली खाने वाले क्रोकोडाइल एक तरह से घड़ियाल होते हैं। तो घड़ियाल जो है, घड़ियाल की अगर बात करें तो भारत में जो है अगर घड़ियालों की संख्या सर्वाधिक पूछी है तो सर्वाधिक कौन से राज्य में ये बात पूछ रहा है, तो भारत के सर्वाधिक है मध्य प्रदेश के अंदर। मध्य प्रदेश और राजस्थान में पाए जाते हैं घड़ियाल भारत में। जो सोन नदी है आपकी, रिवर सोन और चंबल, चंबल और सोन नदी जो है यहाँ पर सर्वाधिक घड़ियाल पाए जाते हैं। इसमें अगर बात करूं मध्य प्रदेश में तो मध्य प्रदेश में 1255 के आसपास, 1200 प्लस जो है घड़ियाल मध्य प्रदेश के अंदर पाए जाते हैं। और मध्य प्रदेश जो घड़ियाल की संख्या में टॉप पर है, तो घड़ियाल आपको पता होना चाहिए मध्य प्रदेश टॉप पे है, 1200 प्लस 1255 के आसपास। और सोन और चंबल नदियों के अंदर पाए जाते हैं घड़ियाल, ठीक है ना, घड़ियाल पाए जाते हैं। जो आईयूसीएन है, international union, IUCN, international union for conservation of nature, IUCN एक संस्था है और वो रेड डेटा बुक जो है जारी करती है। Red data book, red data book जो है वो पब्लिश करती है और उसके अकॉर्डिंग जो रेड डेटा बुक में ये क्रिटिकली एंडेंजर्ड, घोर संकटग्रस्त जो प्रजाति है, क्रिटिकली सॉरी क्रिटिकली एंडेंजर्ड की कैटेगरी में है, ठीक है ना, घोर संकटग्रस्त में है ये, क्रिटिकली एंडेंजर्ड की कैटेगरी में आता है ये आपका घड़ियाल, ठीक है। तो घड़ियाल को ध्यान रखना है, मध्य प्रदेश में सर्वाधिक है। इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो मध्य प्रदेश और राजस्थान दोनों स्टेट्स में पाया जाता है। इसके अलावा जो मध्य प्रदेश है इसको टाइगर स्टेट भी कहा जाता है। मध्य प्रदेश को क्या कहा जाता है? मध्य प्रदेश को टाइगर स्टेट भी कहा जाता है, टाइगर स्टेट, टाइगर स्टेट भी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है टाइगर स्टेट? क्योंकि पीछे जो टाइगर सेंसस हुआ है, जो टाइगर की बाघ जनगणना हुई है, उसमें सर्वाधिक टाइगर जो है 526 संख्या मिली है इसके अंदर, मध्य प्रदेश के अंदर। कितने? 526 जो टाइगर है वो मध्य प्रदेश में मिले। दूसरे नंबर पे कर्नाटका आता है। तो 526 किसमें मिले? मध्य प्रदेश के अंदर मिले। तो ये आपको ध्यान रखना है, क्लियर है ना। तो टाइगर स्टेट मध्य प्रदेश को कहा जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा घड़ियाल के बारे में मैंने बताया, सोन और चंबल नदियों के अंदर आयुष्यन रेड डेटा में ये क्रिटिकली एंडेंजर्ड है। इसके अलावा यहाँ पर मध्य प्रदेश की बात करें तो मध्य प्रदेश जो है शिवराज सिंह चौहान वहाँ के मुख्यमंत्री है, और मध्य प्रदेश की जो आनंदीबेन पटेल जो है वहाँ पर क्या है, राज्यपाल है। इसके अलावा अगर मध्य प्रदेश के अंदर बात करें तो मध्य प्रदेश में सतपुड़ा, सतपुड़ा जो है वो मध्य प्रदेश में सतपुड़ा श्रेणी जो है मध्य प्रदेश के अंदर ही लोकेटेड है। नर्मदा रिवर जो है मध्य प्रदेश के अंदर आपको पता होगा मध्य प्रदेश से ही जाती है आगे, ठीक है, तो ये आपको पता होना चाहिए। इसके अलावा मध्य प्रदेश के अंदर जो आपके कान्हा नेशनल पार्क है, पेंच नेशनल पार्क है, तो नेशनल पार्क से आपको थोड़ा सा आइडिया रखना है, दो चार जो इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क है, ठीक है ना। तो ये आपको कुछ एक आइडिया होना चाहिए मध्य प्रदेश के बारे में। इसके अलावा पन्ना जो है, पन्ना पन्ना जो डायमंड के लिए प्रसिद्ध है मध्य प्रदेश के अंदर, वेरी वेरी फेमस पन्ना, ठीक है, पन्ना जो है मध्य प्रदेश के अंदर डायमंड के लिए प्रसिद्ध है। इसके अलावा कतनी, कतनी जो है मध्य प्रदेश के अंदर सीमेंट इंडस्ट्रीज के लिए वेरी वेरी फेमस, बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है कतनी जो है वो मध्य प्रदेश के अंदर, ठीक है। तो ये कुछ एक चीज़ें आपको मध्य प्रदेश के बारे में ध्यान होना चाहिए। और मध्य प्रदेश का ही शहर इंदौर जो है वो स्वच्छता सर्वेक्षण के अंदर सबसे टॉप पर रहा है इंदौर, लगातार चौथी बार, ठीक है। नीति आयोग के द्वारा जारी जो स्वच्छता स्वच्छता सर्वेक्षण है उसमें सबसे ऊपर इंदौर शहर रहा है, ये आपको ध्यान रखना है। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन में। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इसका करेक्ट आंसर हो गया आपका ए एम पी, घड़ियालों की सर्वाधिक संख्या। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, अगला क्वेश्चन क्या है? निम्नलिखित में से कौन अटलांटिक के पार जाने वाली पहली डीफ, पहली डीफ या बधिर जो है, पहली डीफ या बधिर व्यक्ति है? कौन है अटलांटिक के पार जाने वाली पहली डीफ या बधिर व्यक्ति है, ये पूछ रहा है। तो मो ब्रायन जो है, मो ब्रायन, राइट, मो मो ब्रायन जो है ये साठ वर्ष की उम्र, साठ वर्ष की उम्र में तीन हजार माइल्स जो है, तीन हजार मील की दूरी तय की इन्होंने, ठीक है, अटलांटिक को पार किया इन्होंने, ठीक है। अटलांटिक को पार करने वाली पहली बधिर, ठीक है, पहली बधिर महिला जो है, ये आपको ध्यान रखना है कौन है, साठ वर्ष की आयु में तीन हजार मील दूरी तय की इन्होंने। तो ये आपकी मो ब्रायन, मो ब्रायन, ये नाम पूछा जा सकता है कहीं आपसे, तो थोड़ा ध्यान रखना है मो ब्रायन, क्योंकि अपने आप में एक अलग तरह से है। तो सीधा डायरेक्ट ही क्वेश्चन आएगा, कोई लंबी चौड़ी बात है नहीं। अटलांटिक महासागर आपको पता होगा, मैंने आपको बताया भी था कि महासागर जो है ओशियंस याद रखने के लिए पैसा, पैसा में क्या है सबसे बड़ा पैसिफिक प्रशांत महासागर, उसके बाद दूसरे नंबर पे आपका अटलांटिक महासागर ए से, तीसरे नंबर पर इंडियन ओशियन सबसे बड़ा है, चौथे नंबर पे जो है आपका सदर्न ओशियन या दक्षिण महासागर, और पांचवें नंबर पे आता है आर्कटिक ओशियन। प्रशांत महासागर जो है इसका सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल जो है इसका ही है प्रशांत महासागर का, इससे आधा है अटलांटिक महासागर का। अटलांटिक महासागर का कैसा है, आधा है इसका। प्रशांत महासागर जो है वो ट्रायंगल शेप में है, लेकिन अटलांटिक महासागर जो है वो एस की शेप बनाते हैं। अटलांटिक महासागर जो है वो एस शेप, इस, इस टाइप की एस की शेप बनाते हैं। तो ये कुछ एक बातें आपको ध्यान रखनी है। तो अटलांटिक जो है पार करने। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, अगला क्वेश्चन क्या है, हाल ही में योशी हदे योशिहिदे सुगा जो है को सुगा को किस देश का नया प्रधानमंत्री बनाया गया? ओके ओके, शिंजो अबे जो है जापान के प्रधानमंत्री था, जापान के प्राइम मिनिस्टर थे, उनकी जगह योशिहिदे सुगा जो है उनको नया प्राइम मिनिस्टर बनाया गया है। ये बात आपने सुनी भी होगी, वेरी रिसेंटली न्यूज़ में थी। योशिहिदे सुगा जो है वो किस देश के नए प्रधानमंत्री बने हैं, प्राइम मिनिस्टर बने हैं। शिजो होबे के, शिंजो अबे के आपके हेल्थ इश्यूज के कारण, स्वास्थ्य से रिलेटेड कुछ समस्या थी, उनको ऐसा लगा, उसके कारण उन्होंने रिजाइन दे दिया और उनकी जगह पे आए हैं ये नए प्रधानमंत्री। जापान की कैपिटल आपको पता ही है टोक्यो है, ठीक है। जापान के जो है टोक्यो कैपिटल है। इसके अलावा जापान जो है वहाँ पर हिरोशिमा और नागासाकी आपको बिल्कुल अच्छे से पता होगा। हिरोशिमा में 6 अगस्त 1945 को परमाणु बम गिराया गया था, जिसका क्या नाम था? Little boy. और 9 अगस्त 1945 को जो है फैटमैन गिराया गया था अमेरिका के द्वारा, जो कि नागासाकी में, और उसका क्या नाम था? फैटमैन। और हिरोशिमा में गिराया था उसका लिटिल बॉय। तो फैटमैन और लिटिल बॉय दोनों गिराए गए, हिरोशिमा में लिटिल बॉय और नागासाकी में फैटमैन, 6 अगस्त और 9 अगस्त 1945। <clears throat> क्लियर है। इसके अलावा जापान के अंदर जो है चार आइलैंड है मेन, उनसे मिलकर जापान बचा हुआ है, बना हुआ है, ठीक है ना। मेन आइलैंड है जैसे कि होकाइडो हो गया, होंशू हो गया, शिकोकू हो गया, क्यूशू हो गया, ये चार मेन आइलैंड है, मुख्य द्वीप जो है जिनसे मिलकर बना हुआ है आपका जापान। सबसे ज़्यादा जो है भूकंप भी वहाँ पर आते हैं, तो ये सबसे बड़ी समस्याएं हैं जापान के अंदर। लेकिन फिर भी रिसोर्सेज नहीं है, फिर भी सबसे ज़्यादा डेवलप कर रखा है। तो ये तमाम चीज़ें जापान जो है हम लोगों को आर्थिक लोन भी दे रहा है। मुंबई जो आपकी अहमदाबाद मुंबई जो मेट्रो ट्रेन हम लोगों ने चलाने की बात की है, बुलेट ट्रेन, ठीक है, अहमदाबाद मुंबई बुलेट ट्रेन जो है उसके अंदर जो है लोन किसने दिया था? जापान ने दिया था। तो ये तमाम चीज़ें जापान के बारे में थोड़ी बहुत ध्यान रख लेनी है। तो जापान के प्रधानमंत्री, जापान की संसद को डाइट कहा जाता है, जापान की जो पा-, पार्लियामेंट है या संसद है उसको क्या कहा जाता है? डाइट कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो गया। समझ पा रहे हैं इन चीज़ों को? तो इसी के साथ जो है आज के क्वेश्चन आपके यहीं पर समाप्त होते हैं। बाकी की चीज़ें हम लोग अगली क्लास में करेंगे। तब तक इन क्वेश्चंस को अच्छे से पढ़िएगा, देखिएगा, और पीछे वाली क्लासेस जो है इनको जो बच्चा नहीं देख पाया अभी तक, मैं फिर से कह रहा हूँ इसमें आलस बिल्कुल नहीं करना है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और हम लोग सेलेक्टिव ही क्वेश्चन करेंगे। बार-बार ये बात कहने की आवश्यकता नहीं होनी चाहिए, बट स्टिल मैं कह रहा हूँ कि आप लोग उनको देखिएगा ज़रूर, ताकि क्वेश्चंस आपके गलत ना हो। बहुत ज़्यादा नहीं है, थोड़े क्वेश्चन हैं, लेकिन करने ज़रूरी है, राइट। तो इसी के साथ अलविदा, मिलते हैं, बाय बाय, थैंक यू।